हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आपका मेरे चैनल Amjad Kitchen में। दोस्तों आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ होली स्पेशल सूजी और मावा से बना गुजिया। बहुत आसान रेसिपी है और मैं घर पर इसको बहुत asaan tarike se बना करके दिखाऊंगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं लिया हूँ दो कप मैदा और उसके अंदर मैं ऐड कर दूँगा दो चम्मच भर के घी। आप चाहे तो यहाँ पे रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम मैदा और घी को अच्छे से मिला देंगे। देखिए यहाँ जो स्टेप होता है तो यहाँ हम घी को बहुत अच्छे से मिलाना होता है मैदे के मैदे के साथ में, यानी आप इसको जितना अच्छे से मिलाएंगे उतना ही आपका अच्छा गुजिया बन करके तैयार होगा। देखिए इसी तरह से अगर आप मुट्ठी बांधेंगे तो इस तरह से ये एक गोला बनकर तैयार होगा, यानी ये तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर हम पानी से इसे गूंद लेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे गूंद लूँगा। और हाँ, आपको एक बात और याद रखना है कि जो गुंजिया का जो तैयार होता है आटा, उसे हम थोड़ा सा सख्त रखेंगे, यानी थोड़ा सा हम इसे हार्ड रखेंगे, है ना, ताकि गुंजिया अच्छे से तैयार हो जाए। देखिए इस तरह से आपको इसे गूंद लेना है। देखिए थोड़ा सा हार्ड है और बनकर भी तैयार हो गया। तो अब हम इसे दस से पंद्रह मिनट के रख देंगे साइड में। और जो गुजिया में जो हम मसाला जो मटेरियल हम ऐड करेंगे वो पहले हम तैयार कर लेंगे। देखिए मैं यहाँ मेरे पास एक सूखा नारियल था, उसी को मैं घिस के यहाँ पे नारियल ले लिया। इसे हम कर लेंगे रोस्ट। एकदम लो फ्लेम पे हम इसे रोस्ट करेंगे। इसे हम तब तक रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए और इसके अंदर से हल्की हल्की खुशबू आना स्टार्ट ना हो जाए। तो देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है। अब हम यहाँ कर देंगे गैस को ऑफ। इसको निकाल लेंगे हम एक प्लेट के अंदर। उसी पैन में हम ऐड कर देंगे एक चम्मच घी। घी में अब हम फ्राई कर देंगे सूजी को। तो यहाँ मैं आधा कप सूजी लिया हूँ और इसे भी हम तब तक हम इसको रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए और इसके अंदर से भी हल्की हल्की खुशबू आना स्टार्ट ना हो जाए। तब तक हम इसे इसे ही चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे।
तो देखिए इसका भी कलर चेंज हो चुका है। अब इसको भी हम निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर। अब उसी पैन में हम एक चम्मच फिर से ऐड कर देंगे घी और इसके अंदर हम रोस्ट करेंगे, फ्राई करेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ मैं काजू और बादाम को छोटा छोटा पीस में से टुकड़ा कर लिया था। इसे भी हम कलर चेंज होने तक के, जैसे ही हल्का हल्का कलर चेंज होगा तब हम इसे रोस्ट करना रोक देंगे। देखिए ये भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब इसी के अंदर हम ऐड कर देंगे मावा। तो यहाँ मैं एक कप मावा लिया हूँ। और सबसे पहले शुरू हम एकदम लो फ्लेम पे दोस्तों यहाँ पे हम मावे को भून लेंगे। बस याद रखना है कि सब प्रोसेस आपको जो है तो भुनने वाला और रोस्ट वाला आपको लो फ्लेम पे ही करना है। तो हम मावा को तब तक हम भुनेंगे जब तक ये एक जगह जमा ना हो जाए। लेकिन हाँ, इसे छोड़ना नहीं है, इसे चम्मच से चलाते रहना है ताकि अच्छे से भुने और अच्छे से बन करके तैयार हो जाए। तो देखिए पूरा एक जगह जमा हो चुका है, यानी तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे, यानी यहाँ सबसे पहले शुरू हम कर देंगे गैस को ऑफ। उसके बाद हम ऐड करेंगे नारियल, उसके बाद ऐड कर देंगे यहाँ पे सूजी। इसे हम पहले अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे चीनी। तो मैं यहाँ पे 50 ग्राम चीनी लिया था, आप जितना चाहे उतना ऐड कर सकते हैं। ऐसे पिसा हुआ चीनी अगर आप ऐड करेंगे तो बहुत अच्छा है। देखिए तैयार हो चुका है दोस्तों। यहाँ मेरा वीडियो ऑफ हो गया था, जिसके चलते मैं यहाँ पे आपको इलायची का पाउडर ऐड करके नहीं दिखाया। तो हम आइए आटे की तरफ। तो आपको सबसे पहले शुरू इसे इस तरह से चेक कर लेना। उसके बाद हम इसके बना लेंगे पेड़ा।
देखिए इस तरह से आपको पेड़े तैयार कर लेना। उसके बाद हम इसे बेल लेंगे। जितना आप इसको पतला बेलेंगे उतना ही आपका गुजिया जो है तो एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। यहाँ मैं ना तो तेल का इस्तेमाल करूँगा और ना ही सूखे आटे का इस्तेमाल करूँगा, वैसे ही मैं इसको पलट पलट के अच्छे से बेल लूँगा। देखिए इस तरह से। अब हम लेंगे एक साँचा। आप कोई भी डिज़ाइन का यहाँ पे साँचा ले सकते हैं। मेरे पास यही डिज़ाइन का साँचा था इसलिए मैं यही ले रहा हूँ। इसके दोनों साइड में अब जो मटेरियल मैं तैयार किया था वो मैं इसके अंदर दोनों साइड पे रख दूँगा। आप चाहे तो एक साइड भी पूरी तरह से भरकर रख सकते हैं। उसके बाद हम इसके जो किनारे हैं उसके ऊपर लगा देंगे पानी ताकि अच्छे से चिपक जाए। इसी तरह से लगाना है। उसके बाद हम इसको कर देंगे बंद। इसको एकदम अच्छे से प्रेस कर देंगे। इसी तरह से दबाना है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा जो बचा हुआ है वो हम हटा देंगे। फिर से हम इसको प्रेस करेंगे। उसके बाद हम इसको खोल के चेक कर लेंगे। देखिए इस तरह से माशाल्लाह बन कर के तैयार हो जाएगा। तो आइए अब हम आपको दूसरे डिज़ाइन में बना के दिखा देते हैं। अब हम इसके एक साइड में रख देंगे जो हमने सूजी और मावे का जो बनाए हैं मटेरियल वो हम एक साइड में रखेंगे इसी तरह से। उसके बाद हम इसके जो किनारे हैं उसके ऊपर लगा देंगे पानी ताकि अच्छे से चिपक जाए।
उसके बाद हमें इसे पलटी कर देंगे उसके ऊपर। इसको जो सामने का मुंह है सबको हम दबा देंगे। इसको अच्छे से दबाइएगा ताकि ये खुले ना। देखिए इसी तरह से दबाना है। उसके बाद एक साइड से हम इसको घुमाते जाएंगे। देखिए नीचे से ऊपर लाना है और दबाना है, नीचे से ऊपर लाना है और दबाना है ताकि अच्छे से तैयार हो जाए। आप चाहे तो जो फोक होता है उससे भी आप इसको दबाते, यानी एक साइड से दबाते हुए आप लेके जाएंगे और फिर दूसरी साइड में ख़त्म करेंगे, फिर दूसरी साइड से दबाते हुए आप इस साइड में फिर से लेकर आएंगे तो वो फोक वाला डिज़ाइन हो जाएगा। और ये जो है तो इस तरह से आप नीचे से ऊपर ले जाके दबाते रहेंगे ताकि ये खुले ना। देखिए अब ये कोने से वो कोना लेके है, उसके बाद वो कोने को हम दबा देंगे। देखिए ये जो है तो इस तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये अब हम फ्राई कर लेते हैं। सबसे पहले शुरू हम तेल गरम कर लेंगे। तो तेल को हमको ज़्यादा गरम नहीं करना है, बस इस तरह से गरम करना है ताकि वो अच्छे से फ्राई हो जाए। तेल गरम हो चुका है तो अब हम एक एक करके इसके अंदर गुजिया को डाल देंगे। बस याद रखना है आपको कि तेल ज़्यादा गरम नहीं करना है, अगर ज़्यादा गरम करेंगे तो गुजिया जल भी सकता है। इसी तरह इसको चलाएंगे और जैसे ही नीचे का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, यानी नीचे से पक जाएगा, उसके बाद हम इसको घुमा देंगे, यानी पलटी कर देंगे। देखिए इस तरह से, देखिए पूरी तरह से बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर। इसके बाद जो बचे हुए हैं उसे भी हम तल लेंगे।
देखिए भी तैयार हो गया, अब इसे भी हम निकाल लेंगे। आइए अब हम आपको चेक करके दिखा देते हैं। सुपर, एकदम परफेक्ट बन करके तैयार हो गया है गुजिया। तो आइए रेडी हो गया है होली स्पेशल sooji mawa ka gujiya मिठाई। अब इसे घर में एकदम asaan tarike se बना सकते हैं, एकदम सिंपल है, नॉर्मल है, बहुत आसानी से बन करके तैयार हो जाएगा। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में, फैमिली में, और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।